सो, इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे पार्ट थर्ड में कि कैसे एक टेबल को बनाते हैं। तो ऑलरेडी हम लोग सेकंड पार्ट में डेटाबेस बनाना सीखे हैं। अब डेटाबेस के अंदर एक टेबल क्रिएट करेंगे, ठीक है। सो हम मूव करते हैं सीक्वल सर्वर पे। सो लास्ट वीडियो में हमने बनाया है अपना SQL Tutorial, तो हमने उसको सेलेक्ट किया, ठीक है। अब हम ट्राई कर रहे हैं एक टेबल क्रिएट करने का, ठीक है। क्रिएट, तो सबसे पहले हम इसका सिंटेक्स बताते हैं क्या होता है, ठीक है। क्रिएट टेबल, और उसके बाद से यहाँ पे होता है टेबल नेम, ओके। उसके बाद हम लोग देते हैं क्या, कॉलम नेम, ठीक है। नेम वन कर दिए हम अभी के लिए, और उसका डेटा टाइप हमको डालना होगा, ठीक है। सेम थिंग हम लोग करेंगे ऐसे ही जितने अपने को कॉलम चाहिए, ठीक है। तो सपोज कीजिए कि मेरे को अभी हम डालते हैं टू थ्री, ओके। सो हम देखिए अब इसमें आ, ये टेबल नेम के लिए और टेबल नेम उसके लिए सही हो रहा है, बट ये डेटा टाइप जो है उसके लिए गलत हो रहा है, ठीक है। ये टाइप क्योंकि डिफाइन नहीं है, तो डेटा टाइप हम नेक्स्ट में एक्सप्लेन करेंगे कितने सारे हैं डेटा टाइप, ठीक है। तो उसके कारण ये तीन एरर्स हैं। बट यहाँ आप देखिए कॉलम नेम सारे सेम है, इसके लिए फर्स्ट वाला ठीक है, बट सेकेंड और थर्ड में रेड मार्क आ रहा है। अगर हम इसको चेंज करके टू कर दिए तो ये रेड मार्क चला गया, ठीक है। इसका क्या मतलब है कि कॉलम नेम यूनिक होना चाहिए, मतलब एक कॉलम नेम एक ही बार एक टेबल में हम लोग यूज कर सकते हैं, एक से ज्यादा सेम नाम हम लोग कॉलम का नहीं दे सकते हैं एक टेबल के लिए, ठीक है। तो ऐसे ही जैसे ही हम इसको थ्री कर दिए, ये सारे एरर चले गए। अब एरर बच गए अपने डेटा टाइप के, ठीक है। और उसके बाद ऐसे ही अपने को जितने क्रिएट करना हम लोग कर सकते हैं। तो ये हुआ अपना सिंटेक्स। सो अभी हम टेबल नेम को हम क्या करते हैं, टेबल वन कर दिए फॉर टाइम बीइंग, और कॉलम वन को हम कुछ भी डेटा टाइप दे सकते हैं, उसका नाम भी दे सकते हैं। सो, और इन शॉर्ट हम लोग टेबल वन के जगह पे हम लोग क्या करते हैं, स्टूडेंट यूज करते हैं, ओके। और कॉलम वन को हम लोग कर देते हैं आईडी, ठीक है। इसका डेटा टाइप हम लोग कर देते हैं इंटीजर। कॉलम टू को हम लोग कर देते हैं नेम, ठीक है। बाद में इसको हम फर्स्ट नेम लास्ट नेम भी कर सकते हैं, बट अभी के लिए हम नेम ही छोड़ दिए और इसको हम लोग कर देते हैं वेरकर।
ऑफ 100, ठीक है। तो ये varchar ऑफ 100 मीन्स इसका लेंथ हम डिफाइन किए कि 100 से ज्यादा ये नहीं हो सकता, उससे कम हम लोग डाल सकते हैं बट 100 से ज्यादा नहीं डाल सकते हैं, ठीक है। अब ये हो गया, एड्रेस डाल देते हैं और इसका हम लोग साइज दे देते हैं कर ऑफ सपोज 500, ठीक है। तो ये हो गया, ये देखिए सारे एरर फिक्स हो गए, तो यहाँ के एरर भी चले गए। इंटीजर के लिए ये बाय डिफॉल्ट है, अपने आप ले लेगा स्पेस, तो इसके लिए अपने को कुछ स्पेसिफाई नहीं करना है, ठीक है। तो ये हो गया। अब हम इसको अगर क्रिएट करते हैं, इसको क्रिएट करने से पहले हम इसको रिफ्रेश करते हैं, ठीक है। और हम इसमें आते हैं, टेबल्स में आते हैं, ठीक है। और ये अभी अपने को टेबल्स हम लोग देखेंगे ये क्रिएट करने के बाद। तो जैसे हम इसको अभी एग्जीक्यूट किए, ठीक है, कमांड सक्सेसफुली हो गया। अभी हम आए और इस पे अभी हम रिफ्रेश करते हैं, ठीक है। फिर हम लोग टेबल्स में जाएंगे। सो, यहाँ पे एक dbo dot student create हो गया। dbo by default उसका स्कीमा नेम है। अगर हम किसी और स्कीमा से ही क्रिएट करना चाहें तो ये चीज हम फिर बताएंगे आगे कि एक डेटाबेस के अंदर हम लोग मल्टीपल स्कीमा के अंदर मल्टीपल, आ, टेबल्स क्रिएट करेंगे और हर स्कीमा के लिए यूनिक टेबल नेम होना चाहिए। जैसा अभी हम डीबीओ के साथ क्रिएट किए, अभी हम किसी और चीज के साथ क्रिएट करेंगे, बाद में हम आगे में बताएंगे। तो दोनों नेम स्टूडेंट हम डीबीओ के साथ और सपोज कीजिए हम एक स्टूडेंट डॉट स्टूडेंट कर सकते हैं या स्कूल डॉट स्टूडेंट कर सकते हैं या स्पेसिफिक स्कूल डॉट स्टूडेंट कर सकते हैं, उस टाइप से भी हम लोग क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो उसको हम लोग बाद में देखेंगे। तो यहाँ पे ये हुआ, डेटाबेस क्रिएट हो गए। फिर अब उसके लिए अब उसके अंदर कॉलम है, की है, कांस्टेंट है, ट्रिगर, इंडेक्स, स्टैटिक्स, ये सारे कुछ है। तो हमने कॉलम क्रिएट किया अभी, तो हमने तीन कॉलम क्रिएट किया जिसका टाइप है इंट और ये नल है। तीनों में हम लोग देख सकते हैं कि ये नल है, इसको हम लोग ऐसे बढ़ा सकते हैं, तीनों में ये नल दिखा रहा है। नल इसके लिए क्योंकि हमने कुछ रिस्ट्रिक्ट नहीं किया है कि not null और नल। तो ये नल के बारे में हम लोग समझेंगे कि कहाँ नल यूज करना है, कहाँ not null use करना है, ये सारे कुछ अभी हम लोग आगे के वीडियो में सीखेंगे। जहाँ अपने को मैंडेटरी करना है उसको हम लोग को not null लिखना होगा, तो आईडी बेसिकली not null होना चाहिए, नेम भी not null होना चाहिए, एड्रेस माइट भी ब्लैंक रह जाए, बट ये सारे कुछ हम लोग आगे के वीडियो में सीखेंगे। और जो भी हम लोग स्पेस दिए हैं उसके लिए जो भी डेटा टाइप दिए हैं वो सारे कुछ यहाँ से है। उसके लिए हमने क्या कोई की क्रिएट किया तो कोई की क्रिएट नहीं किया, ना ही तो कोई कांस्टेंट क्रिएट किया है, ना ही तो इस पे ट्रिगर है, ना ही तो इंडेक्स और ना ही तो कुछ है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग एक टेबल क्रिएट कर सकते हैं। और दूसरा टेबल अगर अपने को क्रिएट करना है तो हम लोग यहाँ भी जा सकते हैं, न्यू टेबल में जा सकते हैं। ये एक ग्राफिक वे है जिसके थ्रू हम लोग क्रिएट कर सकते हैं।
ठीक है। सो अगर हम इस पे आए अभी अब, तो ये देखिए, ये अगर हम कॉल वन डाल दिए फॉर टेस्टिंग, और बाय डिफॉल्ट जो भी डेटा टाइप ले रहा है, और यहाँ पे अलाउ नल है। अभी हम एक कॉल टू डालते हैं, और यहाँ पे अगर आप ड्रैग ड्रैग ड्रॉप कीजिएगा तो आपको सारे कुछ दिखते हैं, वैरकर मैक्स ये सारे कुछ हैं। अभी हम वैरकर डाल दिए और यहाँ पे हम इसको भी हटा देते हैं, ठीक है। और जब भी हम इसको क्लोज करने जाएंगे बाय डिफॉल्ट ये पूछेगा सेव करने के लिए, तो हम सेव पे डालते हैं और टेबल नेम टेबल अंडरस्कोर वन ही छोड़ देते हैं, ठीक है। तो अब मेरे पास दो टेबल एक्चुअली होने चाहिए, बट यहाँ पे अभी अपने को एक ही टेबल दिख रहा है। तो इसके लिए हम क्या किए, टेबल को रिफ्रेश करते हैं, ना कि कंप्लीट डेटाबेस को। तो अभी हम टेबल को रिफ्रेश किए तो अपने पास दो टेबल्स आ गए, ये भी by default D B A one dot table one पे चले गए। इसमें भी अगर हम कॉलम एक्सपेंड करें तो देखिए इसमें एन वायरकर नल हो गया, कॉलम टू एन वायरकर फिफ्टी, बट ये नॉट नल है, तो इसमें हमको वैल्यू पास करना मस्ट हो गया, ठीक है। तो ऐसे हम लोग क्रिएट कर सकते हैं table either by using syntax और बाय, ग्राफिक वे में जो टूल का है उसके थ्रू हम लोग दोनों में किसी वे में भी हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। सो आई थिंक कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, ठीक है। Thank you.